हाय गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे मैं कोई भी ट्रेड में एंट्री लेता हूं और क्या-क्या वो तीन चीज़ें हैं जिसमें मैं ध्यान देता हूं। और अगर आप इस पे ध्यान दें इन तीन चीज़ों पे तो आप भी अपना ट्रेडिंग इंप्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो प्रॉफिट एंड लॉस जो शो करेंगे वो मैटर नहीं करता है, जो प्रोसेस है वो मैटर करता है। तो इससे पहले मैं एक चीज़ पे बात करने वाला हूँ। तो Zerodha के फाउंडर निखिल कामत जी ने ट्वीट किया था 90 90 90 के बारे में, और इसका मतलब ये हुआ कि 90% ट्रेडर अपना 90% कैपिटल 90 डेज में साफ कर देते हैं, ठीक है। और एक और ट्वीट किया था कि लेस देन 1% जो ट्रेडर्स हैं वो एफडी रिटर्न से ज़्यादा रिटर्न बना सकते हैं, ठीक है। तो मेन आपका फोकस ट्रेडिंग का इन्वेस्टिंग का क्या है कि आप एफडी को रिटर्न भी कर सकें, ठीक है, और काफ़ी कुछ मतलब 15-20% का रिटर्न बना सकें, ठीक है। लेकिन 99% लोग ऐसे क्यों नहीं कर पाते हैं? सिंपल सिंपल चीज़ें फॉलो करके वो 20 या 15% का रिटर्न बना सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं कर पाते हैं? रीज़न ये है कि जब भी कोई मार्केट में आता है ना तो वो एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रखता है या कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखता है कि हमको ट्रेड करना है, 10,000 ला रहे हैं, 20,000 ला रहे हैं, मेरा कैपिटल कम है, ठीक है, तो हमको ज़्यादा प्रॉफिट करना है, ठीक है। ये माइंडसेट होता है कि कैपिटल कम है, ठीक है, तो कैपिटल कम है तो हमको उससे ज़्यादा प्रॉफिट करना है, कैपिटल बढ़ाना है हमको, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता, कैपिटल आपको ज़्यादा लाना पड़ता है, ठीक है, उसके बाद ज़्यादा प्रॉफिट बनाना होता है। मान लीजिए कि एग्जांपल देते हैं आपको, आप कोई भी अखाड़े में उतरते हैं, मान लीजिए आप लड़ाई करने गए अखाड़े में उतरते हैं और आप आज के बाद, आज से पहले कभी लड़े नहीं हैं अखाड़ा में, और वहाँ पे जो 10 साल 20 साल से लड़ रहा है पहलवान है सब, अब वो दोनों आपको और उसको उतार दिया था मैदान में, ठीक है। तो मैदान में उतारने के बाद आप क्या करेंगे, जाते जाते उसे लड़ेंगे, ठीक है, मतलब जा जाके उसे उठा के पटक देंगे? नहीं पटक सकते हैं, क्योंकि उसको 20 साल का एक्सपीरियंस है, उसके पास पावर है, ठीक है, और आपके पास ना पावर है ना एक्सपीरियंस है। तो आपको दिमाग से खेलना होगा, ठीक है, उसमें जीतने के लिए। जीत तो नहीं सकते हैं, लेकिन आप कुछ उसमें पॉइंट्स, जैसे मान लीजिए कि वो आपको पछाड़ रहा है, तो आप कुछ कुछ, जैसे मान लीजिए कि आप दिमाग लगा के और जब भी वो वार कर रहा था आप बच सकते हैं, और बच के आप हल्का सा मार सकते हैं, ठीक है। तो ये कहने का मतलब है कि जब भी मार्केट में जो भी एच एन आईज और बड़े-बड़े बैठे हुए हैं इतना एक्सपीरियंस के साथ, आप सोच रहे हैं कि आप उनसे पैसा खींच लेंगे, ठीक है, लेकिन आप खींच नहीं सकते हैं क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है। आप धीरे-धीरे आप क्या कर सकते हैं, अब मान लीजिए कि उसी अखाड़ा में दो रिंग्स है, ठीक है, बीच ए, मतलब आपके और जो पहलवान है उसके बीच में एक रिंग बना हुआ है, पहलवान रिंग के अंदर है, आप रिंग के बाहर हैं, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं ना कि जब भी वो रिंग के बॉर्डर पे आता है तो आप मार के उसको पॉइंट ले सकते हैं, ठीक है। और आप अंदर नहीं कूदेंगे क्योंकि आपको पता है कि आप जीत नहीं सकते हैं उससे। तो वैसे ही जो अंदर वाला, अगर अंदर आप जा रहे हैं ना तो वो हो गया ऑप्शन ट्रेडिंग। स्टार्टिंग में ही आके और अंदर जाके उससे लड़ रहे हैं तो वो हो गया ऑप्शन ट्रेडिंग। बड़े बड़े जो एक करोड़, दस करोड़, सौ सौ करोड़ लगा के और अपने कैपिटल पे एक से दो परसेंट बना रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि हम दस हजार लगा के और उसको हम डबल कर दें, सोचिए थोड़ा। और वैसे ही अगर रिंग का बात कर रहे हैं तो रिंग के अंदर जो पहलवान है उसके हम बाहर हैं और बाहर से जब भी वो बॉर्डर पे आ रहा है तो मार के हम चले जा रहे हैं, कुछ पॉइंट ले रहे हैं, वो है इक्विटी मार्केट, ठीक है। तो जब भी आप स्टार्ट कर रहे हैं ना तो आपको डायरेक्ट अंदर नहीं कूदना पड़ेगा, आपको बाहर से ही उसको मौका खोज खोज के मारना पड़ेगा, क्योंकि आप अंदर जाके डायरेक्ट उसको हरा ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है, कितना भी आप कोशिश कर लें। और बाहर से ही आपको मारते मारते जैसे जैसे धीरे धीरे एक्सपीरियंस होगा, एक साल का, दो साल का, तीन साल का, तो आप ट्राई कर सकते हैं अंदर जाने का, ठीक है। और थोड़ा थोड़ा ऑप्शन ट्रेडिंग में आप प्रॉफिट बना सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में ही मतलब बता रहे हैं कि मेरे पास जैसे मेरा ये जो ट्वीट देखे थे नाइनटीन नाइनटी नाइनटी का, तो उतना कुछ इम्पैक्ट नहीं किया था मुझे, लेकिन यूट्यूब स्टार्ट करने के बाद काफ़ी सारे मैसेज आया मेरे पास, काफ़ी सारे मैसेज कॉल्स आ रहा है कि मैंने इतना लूज़ किया, इतना लूज़ किया, सबका सेम मिस्टेक, सबका सेम मिस्टेक, स्टार्टिंग में ही आते आते ऑप्शन ट्रेडिंग से स्टार्ट किया है लोग, ठीक है। और वो एक्सपेक्टेशन ही, मतलब एक्सपेक्टेशन ही बहुत ज़्यादा है, नहीं तो सोचे नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक लॉन्ग टर्म व्यू रखना पड़ेगा आपको कि हमको एक दिन में एक लाख नहीं बनाना है, दो दिन में एक लाख नहीं बनाना है, हमको एक साल में कितना रिटर्न बनाना है वो सोचना पड़ेगा। आप एक महीना दो महीना के लिए नहीं ना आए हैं मार्केट में, आप एक साल के लिए आए हैं, दो साल के लिए आए हैं, तो आप जब भी रिटर्न कैलकुलेट करेंगे ना तो आपको ये लेके चलना है कि हमको एक साल में इतना कमाना है, दो साल में इतना कमाना है, ठीक। अब जब ऐसा माइंडसेट लेके चलेंगे ना तो आप एक ही दिन में पूरा पूरा रिस्क लेके और पूरा पूरा पैसा गंवाएंगे नहीं, ठीक है। तो एक लॉन्ग टर्म व्यू लेके चलना है। और एक और बात बताते हैं, जो भी मीन्स एक्सपीरियंस्ड भी हैं, तो मैंने, मेरा किसी से बात हुआ, ठीक है, तो उनको ये प्रॉब्लम आ रहा था, तो मैंने सोचा कि आपको शेयर कर दूं, मतलब जिसको जिसको भी प्रॉब्लम्स आ रहा होगा वो देख सकते हैं कि हाँ कैसे उसको सॉल्व करें। तो एक जो भी आप मान लीजिए कि ऑप्शन ट्रेडिंग हम बता रहे हैं कि नहीं करना है, नहीं करना है स्टार्टिंग में, लेकिन लोग करेंगे, ठीक है, लोग करेंगे और लूज करेंगे। वो लूज नहीं करेंगे तो जो बड़े बड़े सौ करोड़ लगा के कमा रहे हैं एक एक परसेंट, वो कैसे कमाएंगे, ठीक है, तो वो लूज करेंगे ही। तो अगर लूज कर रहे हैं वो बात नहीं मानेंगे तो फिर भी एक हम उसमें एक तरीका बता रहे हैं कि आप मान लीजिए कि आप पहले ट्रेड लिए, ठीक है, और आपको पहले ट्रेड में प्रॉफिट हो गया, ठीक है। मैक्सिमम लोग का यही गलती होता है, प्रॉफिट कर लेते हैं, उसके बाद फिर से ट्रेड कर करके, फिर से ट्रेड कर करके वो भी जो प्रॉफिट है वो भी चला जाता है और जो कैपिटल है उसमें से भी पैसा दे देते हैं, ठीक है। तो एक आपको कहानी सुनाते हैं, थोड़ा छोटा सा कहानी है। तो एक सांप होता है, एक कोई यूट्यूबर से ही मैंने देखा था, अच्छा यूट्यूब चैनल है, आप बताएंगे तो मैं सजेस्ट कर दूंगा। तो वो सांप क्या होता है ना कि रास्ता चल रहा था, ठीक, तो रास्ता चलते चलते एक आरी उसको मिलता है। आरी मतलब जो लकड़ी काटने वाला आरी होता है ना वो, तो जाके और आरी से वो टच हो जाता है, तो उसके बॉडी पे एक स्क्रैच हो जाता है आरी की वजह से, ठीक है। अब खुद रास्ता वो चूज किया था, तो वो क्या करता है, सोचता है कि आरी को अब हम बताते हैं ये हमको हर्ट कैसे कर सकता है, अब हम इसको बताते हैं। अब वो क्या करता है, जाके आरी को काटने लगता है। अब जब काटना स्टार्ट करता है तो उसका मुंह कट जाता है। तब सोचा कि नहीं नहीं ये मेरे को इतना हर्ट कर रहा है, अब हम इसको बताते हैं। तो सांप सोचता है कि जो आरी है उसको हम दम घोट देंगे पूरा उसको लपेट के, ठीक है। तो वो लपेटना उसको स्टार्ट करता है आरी को, और लपेटते लपेटते वो कट के और उसका वहीं पे डेथ हो जाता है, ठीक है। तो कहने का ये मतलब है कि जो मार्केट है ना वो आरी है, ठीक है, वो बहुत स्ट्रांग है आपसे। आपको खुशी खुशी जितना वो दे रहा है वो आप लेके निकल जाइए, ठीक है। रोज का बात बता रहे हैं, आपको जितना खुशी खुशी दे रहा है वो लेके निकल जाइए। और वही सांप वाला काम हम लोग मैक्सिमम लोग करते हैं, ठीक है। इसीलिए 99% जो लिखे हैं कि 99% क्यों नहीं कर पाते हैं, वो इसी रीज़न से नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि मार्केट से हम लड़ लेंगे, जो प्रॉफिट मेरा लिया है मार्केट ना, हम उसको छीन के रहेंगे, ठीक। तो नहीं छीन सकते आप, वो आरी हैं, आप सांप हैं, आप जो भी करेंगे आपको हर्ट होगा, जो भी आप करेंगे आपको ही हर्ट होगा, ठीक है। तो एक ये बात है। और फिर चलते हैं स्क्रीन पे चलते हैं। जो भी मैंने ट्रेड्स लिया था तो तीन की पॉइंट्स हैं उसके, और मैंने कैसे ट्रेड लिया और कैसे मैं ट्रेड्स लेता हूं, और आप भी ऐसे अगर लें तो आप अपना भी ट्रेडिंग इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये चलते हैं स्क्रीन पे। चलिए फिर आ गए हैं स्क्रीन पे, और स्क्रीन में हम लोग बात करेंगे कि कहाँ मैंने ट्रेड लिया। तो मैंने ट्रेड पीडीलाइट में भी लिया था और टाटा एलेक्सी में भी लिया था। टाटा एलेक्सी में जो पॉइंट्स है वो सारे पॉइंट्स समझाएंगे, जो तीन पॉइंट्स हैं। और जो बोलें कि मैक्सिमम लोग क्यों नहीं कर पाते हैं, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को होता है ना कि जल्दी जल्दी प्रॉफिट चाहिए और ज़्यादा ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, आराम से प्रॉफिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जब धीरे धीरे प्रॉफिट करके आप धीरे धीरे ग्रोथ करेंगे ना, तो लॉन्ग टर्म में वही ग्रोथ सस्टेन करता है, और जो अचानक प्रॉफिट आता है ना वो सस्टेन नहीं करता है, ठीक है। तो जिसको ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, और मैक्सिमम लोग आते हैं कि हाँ जल्दी से प्रॉफिट निकाल लेंगे, ज़्यादा प्रॉफिट कर लेंगे, लेकिन जिसको समझ हो जाता है ना कि हम स्लोली स्लोली ही मार्केट में टिक सकते हैं और प्रॉफिट बना सकते हैं, वो स्ट्रेटजीज़ को फॉलो करते हैं, ठीक है। और स्लोली स्लोली सेटिस्फाइड होकर वो सब स्ट्रेटजी को फॉलो करके और प्रॉफिट जो है वो लेकर घर जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में तो सबसे पहले तो अगर आ जाएं पीएनएल में, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो दो दिन में मैंने दिखा है कि दो दिन में ट्वेल्व थाउजेंड। तो मेन ट्रेड था टाटा एलेक्सी में सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड और एक बजाज फाइनेंस में था, और पीडीलाइट अभी बुक नहीं किया, ठीक है। तो और इसको रिफ़्रेश भी करके दिखा देते हैं।
तो ये है पीएनएल। तो ये ज़्यादा मैटर नहीं करता है, जो प्रोसेस है, जो वैल्यू और जो जो बातें मैं करूँगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ट्रेड ये एग्जीक्यूट कैसे किया मैंने, तो सबसे पहले तो एक डेली टाइम फ्रेम पे अभी जो भी बातें मैं डिस्कस करूँगा, जो थोड़े एक्सपीरियंस है उनको समझ आ सकता है, लेकिन जो थोड़े बिगिनर्स हैं उनको प्रॉब्लम हो सकता है समझने में, तो वो टेंशन ना लें। जितने भी पॉइंट्स जो भी हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं, सारा एक आ, सबका एक पर्टिकुलर वीडियो बनाने वाले हैं। और काफ़ी लोग मैसेज भी किए हैं कि वो सीखना चाहते हैं जो बिगिनर्स हैं, तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल से बैच वन स्टार्ट कर रहे हैं। बैच वन मतलब कि लाइव क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं, जूम पे क्लासेस होगा और सारे टॉपिक्स बिगिनर से लेके एडवांस तक क्लियर करेंगे। और अगर किसी को भी ज्वाइन करना है तो नीचे WhatsApp है, उस पर डीएम कर सकते हैं। और इसके साथ जो भी एक डिस्कॉर्ड कम्युनिटी बना रहे हैं, तो जो भी डिस्कॉर्ड कम्युनिटी में भी अगर जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, तो वो भी WhatsApp कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं। तो सबसे पहले तो एक चैनल में मूव कर रहा था, वीकली टाइम फ्रेम पे देखें तो ये एनालिसिस करने का तरीका है। ये जो चैनल देख रहे हैं आप, चैनल ड्रॉ किए हैं। अब ये चैनल ड्रॉ किए हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चैनल को जब ऊपर टच करता है तो फिर रिवर्स करता है, फिर नीचे रिवर्स करता है। ये सिंपल, सबसे ज़्यादा टेक्निकल एनालिसिस में सबसे सिंपल ट्रेडिंग होता है ये, ठीक है, कि आप चैनल्स में उसको स्विंग ट्रेड लेते रहें, ठीक है। अब जब मैंने देखा कि हाँ, ये जो चैनल पे यहाँ जब हिट किया था, यहाँ जब हिट किया था तो मैंने यहाँ पे भी ट्रेड लिया था और यहाँ सेल किया था, और फिर जब यहाँ पे भी जब हिट किया तो फिर मैंने ट्रेड करने का सोचा, ठीक है। लेकिन इस समय मार्केट काफ़ी ख़राब था, तो ये ब्रेक कर चुका था चैनल, अप्रॉक्स ये ब्रेक कर दिया था। और ब्रेक करने के बाद मैं इसका वेट कर रहा था, ठीक है, कि वेट कर रहा था कि या तो ये नीचे चला जाए, ठीक है, और जाके ये 200 एम ए को सपोर्ट लेके फिर आए, और नहीं तो फिर से इंटर करे और फिर से अपना जो अपर बैंड है रेंज का उसको जाके हिट करे, ठीक है। तो जब इंटर किया तो मैं कॉशियस हो गया। तो यहाँ पे पहला पॉइंट आता है, जो तीन पॉइंट्स डिस्कस करने वाले थे, वो पहला पॉइंट आता है कि आप ऐसे ऐसे अपॉर्चुनिटी को कैसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले पहला पॉइंट है कि सबसे पहले जो आप वॉच लिस्ट बनाते हैं ना, वो काफ़ी छोटा बनाएंगे, मतलब जिसका आप ट्रैक रख सकते हैं। ट्रैक रखने का मतलब कि उतने सारे स्टॉक को आप रोज़ देख सकते हैं, रोज़ आप देख सकते हैं, रोज़ ट्रैक कर सकते हैं, और उसका रोज़ जो प्राइस मूवमेंट है वो आप निकाल सकते हैं कि हाँ आज कैसा मूव कर रहा है, कल कैसे मूव कर सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले वॉच लिस्ट छोटा रखें, निफ्टी फिफ्टी का या निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी मतलब कि जो भी निफ्टी फिफ्टी के बाद जितने कंपनीज़ हैं, जो फिफ्टी कंपनीज़ के बाद जो कंपनीज़ हैं जो अच्छे हैं, top companies, top fifty to hundred companies, उसमें आप ट्रेड ले सकते हैं, उसमें मूवमेंट भी अच्छा होता है। तो टाटा एलेक्सी उसी में से, और बाकी सब भी हैं, पीडीलाइट है, अपोलो हॉस्पिटल है, ऐसे ऐसे, ठीक। तो आप छोटा वॉच लिस्ट बनाएंगे पहला बात, जिसमें आप ट्रैक अच्छे से कर सकते हैं। और जब ट्रैक अच्छे से करेंगे ना और मूवमेंट जो भी आप सीखने लगेंगे, पढ़ने लगेंगे सारे स्टॉक्स का, तो आप उसमें अपॉर्चुनिटी जल्दी फाइंड करके उसमें एग्जीक्यूट कर पाएंगे। और मैक्सिमम लोग मैक्सिमम लोग क्या ऐसे ही रैंडम जो स्टॉक्स होते हैं स्क्रीनर से निकाल के और उस पर Swing Trading लेते हैं, ठीक है। तो उसमें भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसमें पोजीशन साइजिंग मान लीजिएगा आपका एक लाख का कैपिटल है तो उसमें बहुत कम पैसा लगाइए, कोशिश करें, ठीक है। और जो ट्रैक कर रहे हैं आप बहुत लंबे समय से ना, उसमें एक फ़ायदा होता है ना कि आप ज़्यादा पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि आप उस स्टॉक को समझ रहे हैं, ठीक है, उसके मूवमेंट को समझ रहे हैं। तो ये प्रेफर्ड है कि छोटा वॉच लिस्ट रखें और उस पर एनालिसिस करके उस पर ट्रेड लें, ठीक है। अब सेकंड जो है, सेकंड पॉइंट, उसके क्या होता है कि आपको मल्टीपल कंफर्मेशन मिलना चाहिए। कोई भी ट्रेड लेने से पहले मल्टीपल कंफर्मेशन मिलना चाहिए। अब इसमें हम बात करेंगे आवरली टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं। आवरली टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं जो भी यहाँ से रेंज को ब्रेक कर दिया और रेंज के ब्रेक करने के बाद मैं वेट कर रहा था, फिर उसके बाद अचानक रेंज में वापस आ गया, ठीक है। अब रेंज में वापस आने के बाद यहाँ से फिर से अपसाइड किया और फिर से एक रिटेस्ट किया। तो मैं जनरली डायरेक्ट जब ब्रेकआउट होता है, जैसे ब्रेकआउट नहीं हुआ, जब ये रेंज में आया और मूव करने लगा तो मैं एक रिटेस्ट का वेट करता हूँ कि आके फिर से वो रेंज को टच करे या फिर निकले, ठीक है। तो फिर यहाँ से जब यहाँ से जब निकलना स्टार्ट किया, ठीक, तो एक मेरे पास ये कंफर्मेशन हो गया कि हाँ ये रेंज के अंदर आ चुका है। और यहाँ से जब रिवर्स लेने लगा तो लगा कि हाँ अब इस रेंज में ही रहेगा, तो ये पहला कंफर्मेशन। फिर यहाँ पे मैंने अब डिप्लॉयमेंट का भी बात करेंगे, वो थर्ड है। थर्ड क्या है कि जो भी आप पैसा डिप्लॉय करते हैं वो एक ही बार में नहीं करना है, पहले आपको पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। अब ये थर्ड पॉइंट है, सेकंड पॉइंट तो हो गया, ये थर्ड पॉइंट है कि यहाँ पे मैंने जब ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो यहाँ पे 25% मैंने पैसा डाला, ठीक है, जितना लगाना था उसका 25%। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक 200 MA का रेजिस्टेंस था आवरली टाइम फ्रेम पे, ठीक है, ये अच्छा रेजिस्टेंस होता है। यहाँ पे क्या हुआ, बहुत अच्छा मूवमेंट हुआ, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से निकला, ठीक है, पहला कंफर्मेशन आया कि यहाँ से रिटेस्ट लेके फिर रिवर्स मारा था, पहला कंफर्मेशन, ठीक है, यहाँ पे 25% मैंने डाल दिया। फिर यहाँ से जब ये 200 MA को आया तो यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा था, ठीक है, तो रेजिस्टेंस ले रहा था तो मैं सोच रहा था कि हाँ अगर रिवर्स करेगा तो फिर से ये यहाँ पे जो जो लोअर बैंड है रेंज का वहाँ तक आए तो हम और डिप्लॉय करेंगे। लेकिन ये क्या किया कि अगले दिन ओपन हुआ तो इसको तोड़ के ओपन हुआ, ठीक है, और तोड़ को ओपन होने के बाद उस दिन मैंने ट्रेड नहीं लिया, उस दिन उसके बाद देखा कि अगले दिन फिर इसको रिटेस्ट कर रहा है, ठीक है। अब रिटेस्ट कर रहा है यहाँ पे, तो इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस था 200 MA का आवरली टाइम फ्रेम पे वो जो है वो सपोर्ट बनने लगा, ठीक है। जब सपोर्ट बनने लगा तो मैंने यहाँ पे और 25% डाल दिया, ठीक है। अब इसके बाद फिर से ये अगले 2-3 दिन में रिटेस्ट करने आया और काफ़ी अच्छा सुंदर कैंडल बनाया, यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रहा था, ठीक है। और यहाँ से जब ऊपर मूवमेंट आया ना तो एक, एक, एक और ट्रेंड लाइन भी बन गया, एक ट्रेंड लाइन का फॉर्म बन गया, ठीक है। तो पहला ये कंफर्मेशन यहाँ से रिटेस्ट, दूसरा ये कंफर्मेशन यहाँ से रिसेट रिटेस्ट, और तीसरा ये कंफर्मेशन कि हाँ ये ट्रेंड लाइन को अब सपोर्ट लेने का कोशिश कर रहा है, और चौथा कंफर्मेशन कि ये ट्रेंड लाइन एक और बिल्ड भी कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे और 25% बिल्ड किया मैंने, और फिर यहाँ से आगे फिर जब रिटेस्ट किया थर्ड टाइम तो पता चला कि हाँ अब ये जो ट्रेंड लाइन है इसको अब सपोर्ट करेगा ही, तो ये मेरा पूरा कैपिटल यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया, ठीक है। और यहाँ से मैं टारगेट कैसे निकाला, ठीक है। तो अब टारगेट के लिए फिर से चले जाते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। मेन पॉइंट्स तो समझ गए, 3 पॉइंट्स थे। एक तो वॉच लिस्ट कम रखना है, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो है वो मल्टीपल कंफर्मेशन लेना है, ठीक है। और मल्टीपल कंफर्मेशन कैसे लें कि जब भी रिटेस्ट करने आ रहा है तो फिर वहाँ पे देखें कि हाँ रेजिस्टेंस और सपोर्ट ब्रेक कर रहा है और सपोर्ट मतलब रेजिस्टेंस ब्रेक करके सपोर्ट बना रहा है या नहीं, ठीक है। और जो रेंज में मूव कर रहा है फिर से उसको वहाँ से सपोर्ट ले रहा है या नहीं, तो ऐसे मल्टीपल कंफर्मेशन लेना है। और थर्ड पॉइंट जो है वो जो डिप्लॉय कर रहे हैं आप मनी, एक बार में पूरा मनी डिप्लॉय नहीं करना है, क्योंकि आप मान लीजिए यहाँ पे जब आवरली टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, यहाँ पे मैंने जब यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट किया, ठीक है, यहाँ पे जब एग्जीक्यूट किया ट्रेड यहाँ से रिटेस्ट करने के बाद, तो एग्जीक्यूट करने के बाद मेरा स्टॉप लॉस जो था ना वो ये जो है ये कैंडल्स जितने भी वो यहाँ पे था लगभग, ठीक है, यहाँ था। अब हम 25% ही यहाँ पे जब डिप्लॉय किए हैं तो मेरा स्टॉप लॉस अगर हिट होना होगा ना तो यहाँ से डायरेक्ट आके हिट कर देगा। और जिसमें मान लीजिए मेरा, मान लीजिए 1 लाख हम अगर डालना चाहते हैं तो 25% का मान लीजिए ये कितना परसेंट हुआ, यहाँ से 6% हुआ, ठीक है। अगर हम पूरा 1 लाख यहाँ पे डाल देंगे तो हमको 6000 का लॉस हो जाएगा एक बार में ही, ठीक है। लेकिन अगर 25,000 डालें और मेरा व्यू गलत हो गया तो यहाँ पे मेरा लॉस होगा 6000 का 4 भाग, मतलब 1500 का लॉस होगा, ठीक है। तो उसमें लॉस जो है आपका बहुत कम होगा। अब हमको पता तो नहीं है कि हाँ कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, लेकिन यहाँ पे जब कंफर्मेशन मिलने लगा, यहाँ से सब सपोर्ट लेने लगा, तो मेरा कंफर्मेशन बढ़ने लगा और बढ़ने लगा तो और मैंने डिप्लॉय करते गया, ठीक है। तो ये एक मेरा विनिंग ट्रेड हो गया। तो विनिंग ट्रेड में हम ऐड करते गए, ऐड करते गए, ठीक है। और स्टार्टिंग में सारा जो भी ट्रेड्स होंगे ना उसमें छोटा सा एक कैपिटल रहेगा, और उसके बाद छोटे कैपिटल के बाद देखना है कि आपके वो आ, आपके वो साइड में जा रहा है, मतलब आपके फेवर में जा रहा है या आपके अपोजिट जा रहा है, ठीक है। अपोजिट जा रहा है तो छोटे से कैपिटल का स्टॉप लॉस लेकर निकल जाना है, और जो फेवर में जाएगा तो फिर उसको उसमें ऐड करते जाना है, ऐड करते जाना है, ठीक है। तो ये मेन पॉइंट्स है। अब मैंने टारगेट कैसे निकाला, ठीक है, तो टारगेट जो था मैंने बताया कि ये जो चैनल में चल रहा था, तो मेरा टारगेट सिंपली ये था, ठीक है, अप्रॉक्स में ये था टारगेट, ठीक है। अब क्या हुआ, मार्केट जब यहाँ पे बंद हुआ तो अगले दिन जो है ना, अगर निफ्टी में देखें, ये कितना तारीख है, ये अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च, ठीक है। तो 28 मार्च को क्या हुआ ना कि वो जो टारगेट है, तो ज़रूरी तो नहीं है कि जो हम टारगेट रखे हैं, ठीक है, एकदम पॉइंट टू पॉइंट उसको टच करके आए, उससे मान लीजिए 1-2% नीचे भी है, ठीक है, तो हम, हमको, हमको प्रॉफिट आ रहा है अच्छा, तो हम उसको ट्रेल कर देंगे स्टॉप लॉस को। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का मतलब हुआ कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ रहा है ना, हम उसको सेल करने का सेट करते जा रहे हैं कि हाँ मान लीजिए कि हम यहाँ पे ख़रीदें, ठीक है, और यहाँ पे ख़रीदने के बाद अगर मार्केट यहाँ आ गया तो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ आ गया, ठीक है, फिर यहाँ से मार्केट यहाँ आया तो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ आ गया, यहाँ से मार्केट यहाँ आया तो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ आ गया, ठीक है। तो हम ऐसे ट्रेल करते जा रहे थे। और क्या हुआ कि उस दिन क्या हुआ ना कि मार्केट में ये जो था रेंज बन रहा था, ठीक है, और रेंज के साथ साथ ना यहाँ पे एक काफ़ी अच्छा रेड कैंडल बना था। यहाँ पे, यहाँ 28 मार्च को आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा रेड कैंडल बन रहा था, और लास्ट मोमेंट में इस पे लास्ट में बाइंग आया था। यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस को, 28 को देखिए, यहाँ से काफ़ी अच्छा रेड कैंडल बन रहा था, लग रहा कि हाँ टूट जाएगा, लेकिन लास्ट में बाइंग आ गया था, ठीक है। तो मैंने जो इसमें ट्रेल किया था, कहाँ गया टाटा एलेक्सी, टाटा एलेक्सी में मैंने जो ट्रेल किया था इसके 50% पे मैंने ट्रेल किया था, ठीक है, इसके 50% पे। और जब ये मूवमेंट इसका तोड़ा स्टार्टिंग में, ठीक है, तोड़ा जब, तो यहाँ पे देखा कि हाँ जब तोड़ रहा है, स्टार्टिंग में खुला तो ये तोड़ रहा था, ठीक है, तो 50% तक रखा था मैंने। उसके बाद जब निफ्टी नीचे मूवमेंट करने लगा ना, तो इसको हम और ऊपर ट्रेल कर दिए, ठीक है, ट्रेल कर दिए, और ये आया वापस, और यहाँ पे मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ले गया, ठीक है, और मेरा फिर भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ। लगभग यहाँ से देखें तो 27% का अप्रॉक्स में प्रॉफिट हुआ, ठीक है। और इसके बाद ऐसा नहीं है कि हाँ एक फोमो हो गया कि हाँ यार बेच दिए उसके बाद इतना चला गया। हम अपने पूरे प्रॉपर रिस्क को और प्रॉपर रूल के हिसाब से चलें, ठीक है, और मार्केट हमको जितना दिया उसमें हम खुश हैं, ठीक है, ये एटीट्यूड से चलना है। अब एक तो है कि ये एक अपर साइड में है ये, ठीक है, और अप, अपर साइड में है तो कभी भी ऐसा मूवमेंट दे सकता है कि सीधे धड़ाधड़ गिर जाएगा, ठीक है। तो आपको प्रॉपर अगर रूल के साथ चल रहे हैं, स्टेल आप, आप अपना एसएल ट्रेल करते हुए जा रहे हैं, ठीक है, तो आपका वो स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो ये अच्छा बात है कि आप ट्रेल कर रहे हैं, ठीक है, ये अच्छा बात है। तो यही सब था सीखने का इसमें, इस वीडियो में।
और आज तीन तारीख है तो ट्वेंटी थर्ड को शायद सैटरडे है, तो उस दिन से मेरा बैच वन स्टार्ट हो रहा है। उसमें मैंने बता दिया कि हाँ डिस्कॉर्ड कम्युनिटी और लाइव क्लासेस होंगे, तो जिसको ज्वाइन करना होगा वो नीचे जाके उस WhatsApp नंबर पे डीएम कर सकते हैं, और जिसको बस डिस्कॉर्ड में भी ज्वाइन होना है तो वो भी WhatsApp कर सकते हैं। और इस video के लिए इतना ही है। होप कि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा इस video से, और चलिए फिर मिलते हैं अगले बार। धन्यवाद।